दोस्तों नमस्कार मैं हूँ दीपक और आप देख रहे है यूर उनलाइन पार्टनर जो यहाँ पर कैंडिडेट सीटिट का वेट कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर एक नई खबर आ रही है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सीटिट की जो है डेट अप्लिकेशन फॉर्म की वो जो है नेक्स्ट अपडेट तक के लिए नेक्स्ट नोटिस तक के लिए डिले कर दी गए थी तो उसके एवज में यहाँ पर एक नई न्यूज निकल के आई है जो कि हम आप लोगों को यहाँ पर बताने वाले हैं तो टाइम्स नौ की यह न्यूज है जहाँ पर की कहा जुलाई से सीटेट का ओनलाईन अप्लिकेशन फॉर्म एक्सपेक्टड है आने वाला है यह यहाँ पर जो है इस न्यूज के माध्यम से ख़बर निकल के आ रही है तो इसमें कहा जा रहा है कि CBSE is expected to start the online registration for सीटेट 2018 from this Saturday तो आने वाला जो सटेटे है 21st July तभी से यहाँ पर जो है सीटेट का online application form निकाला जाएगा यहाँ पर आ रही है तो online application form for सीटेट 2018 would be made available on ctet.nic.in यहीं वेबसाइट है जहाँ पर की online application form आने वाली है डिले होने के बाद फिर से तो इस news को अगर हम पूरी तरीके से देखे तो central board of secondary education CBSE is expected to release the central teacher eligibility test सीटेट 2018 online application form by July 21st तो 21st जुलाई से CBSE जो है यह online application form निकालने वाली है सीटेट की तो as per the information shared by sources the registration process which was earlier scheduled to begin from June 22, 2018 would now begin from July 21, 2018 तो जो यहाँ पर form आपका June 22 से निकलने वाला था वो form यहाँ पर 21 जुलाई से निकलेगा यह बात यहाँ पर sources से पता चली है Candidate waiting for the application form are advised to keep a check on the official website seated.nic.in the examination is scheduled for 16 September 2018 तो जो exam यहाँ पर है 16 September 2018 जो कि यहाँ पर दिया गया था उसमें यहाँ पर जो है अभी कोई changes की बात नहीं बताई जा रही है हलांकि form का date यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो 21 जुलाई से आपका आने वाला था वो 21 जुलाई से अभी यहाँ पर आएगा. Please be advised that the date have not been confirmed by CVSE as yet. The sources have only shared tentative release date and the form may or may not release on the given date. तो इसमें कहा जा रहा है कि यहाँ पर CVSE की तरफ से confirmation अभी तक इस date पर नहीं आई है. Sources का कहना है कि यह tentative date है जिस date में release यहाँ पर होगी. Also the detailed information notification is already available on the official website along with the seated 2018 syllabus. तो जो date है वो delay हुई है लेकिन बाकी जो information है वो आपको seated के website पर यहाँ पर मिल जाएगी. The delay in the release of online application form have given rise to N60 among candidates waiting for this form. There was already a delay of nearly two years in the release of this notification. After the notification was released, however, the release of online application form were delayed. There is no official notification on the revised date of the released yet. तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि already यह 2 साल delay हुआ है यानि की बीच में आपने देखा किया कि यहाँ पर यह exam नहीं हुई. तो उसके बाद यहाँ पर 2018 में होने की बात वी जिसमें की 22 जून से इसका form निकलने वाला था और उसके बाद यहाँ पर डिले हो गया है और official notification नहीं आई लेकिन tentative date यहाँ पर 21st July बताया जा रहा है. तो कहा जा रहा है कि जो यहाँ पर Central Schools, Kendriya Vidyale, Javahar Navode Vidyale और साथी साथ बहुत सारे state है, government जो की वहाँ पर अपने state में seated की थुरू यहाँ पर लोगों को as a teacher लेती है, तो उन सवों के लिए यहाँ पर 1 to 8 के लिए seated की form निकलती है और TET qualify करना अब यहाँ पर सिक्षकों के लिए अनिवाड है, तो यह exam इसलिए यहाँ पर यह महत्यपूर्ण माना जाता है, वह official website पर दी जाएगी, मैं आप लोगों को recommend करूँगा कि जब भी details यहाँ पर official website पर आती है, उसके बाद ही यहाँ पर इसे confirm माना जाएगा, यह sources के through times now यहाँ पर बता रहा है कि 21 जुलाई से यह form start होने वाली है, आप यहाँ पर seated.nic.in website को चेक करते रहेंगे, और चेक करते रहें, हलाकि आपको यह online partner पर भी बताई जाएगी, जब आपको website पर यह notification आएगी, अभी यह 21 जुलाई बताई जा रही है, तो देखते हैं कि 21 जुलाई से क्या यह form निकलता है, या उसके आगे भी यहाँ पर delay होता है, क्या यह tentative date जो sources के द्वारा बताई जा रही है, क्या उस date में यह form आती है, आगे के update के साथ हम आपके बीच बने रहेंगे, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है, तो व notification मिलती रहेंगी, मिलते हैं यह वीडियो में दीजे इजाज़त, बाबाए, जैहिन